Hello friends, welcome to S N D education. दोस्तों, आपके लिए काफ़ी अच्छी रिक्रूटमेंट यहाँ पर मैं लेके आया हूँ, क्योंकि आपके department of atomic energy E C I L है, जो कि electronics corporation of India limited है। ये हैदराबाद में इस्टेब्लिश्ड है और five triple zero six two इसका पिन कोड है। तो बात कर रहा हूँ यहाँ पर I T I holders के लिए काफ़ी अच्छी वैकेंसी देखने को मिल रही है टेक्नीशियन पोस्ट पर, जिसमें आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पर देखने को मिलेगा। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये वैकेंसी पहले निकली थी मार्च में, इसी के साथ ही आपका डेट एक्सटेंड भी कर दिया गया है। तो कब तक रहेगी कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में देने वाला हूँ। सैलरी आपका इक्कीस हज़ार है, प्लस अलाउंसेज मिलेंगे, बहुत कुछ है यहाँ पर। तो डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी की फैमिली का हिस्सा बनने के लिए तैयार हो जाइए। शुरू करते हैं आज का ये वीडियो, और वीडियो अच्छी लगे लाइक कर दे दोस्तों, इससे मोटिवेशन और चैनल दोनों ग्रो अप रहता है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पर सेट करें। सो फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको जो कॉरिजेंडम रिलीज़ किया गया है एडवर्टीजमेंट आपका zero nine oblique twenty twenty four, बीस मई दो हज़ार चौबीस, प्रूफ दे रहा हूँ कि देखिए बिल्कुल रियल वैकेंसी आपके लिए यहाँ पर जेन्युइन लेके आया हूँ। Reference to our acknowledgement number दे रखा है, एडवर्टीजमेंट नंबर आपका ज़ीरो नाइन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर दिया है। लास्ट रिसिप्ट ऑनलाइन जो रहेगा ये पंद्रह जून दो हज़ार चौबीस तक रिलीज़ रखा गया है दोपहर दो बजे तक, ठीक है। इसी के साथ में प्रेस नोट आपको दिया गया है कि बिल्कुल टर्म्स और कंडीशन जितनी भी है, स्पेसिफिकेशन सब कुछ एज it is रहने वाला है। और इसी के साथ में आपका एक्सटेंशन यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जिसमें आपका website E C I L dot co dot in पर जाकर आप कैरियर्स कॉलम में जाके आप इसका बिल्कुल देख सकते हैं, बिल्कुल ऑथेंटिकेट देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में डी जी एम का साइन है, तो बिल्कुल बात सही है यहाँ पर। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे recruitment of the technician grade second देखने को मिल रहा है। कंपनी का प्रोफाइल आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। और इसी के साथ में आपके लिए आप देख सकते हैं for the post technician G R second W G third, जो कि डिफरेंट ट्रेड्स के लिए निकाली गई है। जस्ट लाइक आपका इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक की सेवन पोस्ट है, इलेक्ट्रीशियन के लिए आपका छः पोस्ट है, मशीनिस्ट के लिए आपका सेवन पोस्ट है और फिटर के लिए आपका टेन पोस्ट है। तो कंप्लीट यहाँ पर दिया गया है। और टेक्नीशियन इसकी स्केल जो दी गई है बेसिक, वो आपका बीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपये यानी कि इक्कीस हज़ार तक आपको देखने को मिल जाता है। ऑलमोस्ट सारे अलाउंसेज और देखने को मिलेंगे। तो अब यहाँ आप देख सकते हैं आपका एलिजिबिलिटी जो कि एज दिया गया है सत्ताईस साल तक का फॉर द जनरल कैंडिडेट्स, ठीक है। और जो कि आपका क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस की अगर बात की जाए तो आपको यहाँ पर दिया गया है टेक्नीशियन के लिए कि must have the tenth pass आपका होना ही चाहिए, और इसी के साथ ही प्लस आईटीआई आपका होना चाहिए, या फिर आपको आईटीआई के साथ या नहीं है तो आप बिल्कुल आपका एनटीसी सर्टिफिकेट यानी कि नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट आपके पास में होना ही चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आपके लिए काफ़ी अच्छा मौका है, आईटीआई हो चाहे एनटीसी किया हो, बट वन ईयर एक रिलेवेंट एक्सपीरियंस आपसे मांगा गया है। रिलेवेंट एक्सपीरियंस किस में चाहिए? मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में होना चाहिए। अगर ये है तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं।
ठीक है। और बात करें आपका एज रिलैक्सेशन तो shall be up to forty years candidate contract labours उनके लिए। और एमोलमेंट्स की अगर बात की जाए यहाँ पर आपसे तो एमोलमेंट्स एंड बेनिफिट्स के लिए बता दूँ कि आपका बीस हज़ार चार सौ अस्सी तो है पर एनुअल और इंक्रीमेंट तीन परसेंट से लगेगा। और देन इसके बाद में आपको देखो कुछ एमोलमेंट्स के तौर पे जैसे P F provident fund gratuity, आपका मेडिकल बेनिफिट्स, लीव, ये सारी चीज़ें भी आपको देखने को मिल जाती है, जो काफ़ी अच्छा हो जाता है आपका job. Reservation of the post अगर देखने की बात करें तो ये है आपका पोस्ट थर्टी है टोटल, जिसमें आपका सिक्सटीन है जनरल का, तीन है ईडब्ल्यूएस का, ओबीसी का नाइन है, एसटी का एक है, एससी का एक है, ठीक है। और रिजर्वेशन एज इट इज़ रहने वाला है, जैसे गवर्नमेंट रूल्स होते हैं एससी एसटी के लिए five years and OBC इनके लिए थ्री ईयर्स का, ठीक है। एंड एज रिलैक्सेशन मैंने आपको बता ही दिया है। मोड ऑफ सिलेक्शन में आपको यहाँ पर दिया गया है कि रिटन टेस्ट रहेगा और एक स्किल टेस्ट रहेगा, ट्रेड टेस्ट कह सकते हैं। No interview shall be conduct नहीं करवाया जाएगा। वेटेज जो रहेगा रिटन टेस्ट और ट्रेड टेस्ट का eighty five is to fifteen respectively sixty percent in overall selection of candidates का रहने वाला है। ओवरऑल आपका सिक्सटी परसेंट होना चाहिए, बाकी रिटन टेस्ट और ट्रेड टेस्ट का एटी फाइव परसेंट और फिफ्टीन ये रह, रहने वाला है। इसी के साथ में all eligible candidate shall be called for the written test, however trade test आपको कॉल किया जाएगा। और शेल यहाँ पर जो आपका रेशियो रहेगा वो रहेगा वन इस टू फोर का परफॉर्मेंस आपका रिटन टेस्ट के अंदर। और आपका जो यहाँ पर रहने वाला है candidate secure marks written test, उस जो आपका स्कोर हाईएस्ट रहेगा उसी आधार पर रहने वाला है कि आपको ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। अब रिटन टेस्ट के बारे में अभी आपको यहाँ पे बता देते हैं। तो जो जो सिटी आपको देखने को मिल रही है वो है आपका बैंगलोर, चेन्नई, हैदराबाद, मुंबई, न्यू दिल्ली, नोएडा। देखिए मुंबई में तो आपका नागपुर और न्यू दिल्ली में नोएडा, ये क्लियर कर दिया गया है। और कोलकाता, ये छः जगह पर आपके जो है रिटर्न सेंटर रखे गए हैं, ठीक है। और अब बात कर लेते हैं आपके आगे जो कि जो रिटन टेस्ट है, क्वेश्चन जो रहेगा वो आपका पेपर इंग्लिश एंड हिंदी दोनों में रहने वाला है। ऑब्जेक्टिव टाइप का रहना, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे और एवरी रॉन्ग आंसर के लिए 0.25 की माइनस मार्किंग है, जिसका मतलब ये है कि वन फोर्थ है ना। और चार क्वेश्चन गलत करने पर आपका एक मार्क्स काट लिया जाएगा जितने सही क्वेश्चन होंगे उनमें से। अब आपके यहाँ पर देख सकते हैं intimation regarding the availability of the hall ticket, जो आपका रिटन टेस्ट है ये आपको मिलेगा W W W dot E C I L dot co dot in पर। वैसे बता दें कि आपको जो है वेबसाइट के अलावा भी आपके ईमेल के ऊपर भेजा जाता है आपका एडमिट कार्ड, तो मस्ट रखें। और इसी के साथ में आपके जो कैंडिडेट का आईडी प्रूफ लगेगा टेस्ट सेंटर पे, PAN card, voter ID, driving licence, Aadhaar card, कुछ भी आप ले जा सकते हैं। इसके अलावा आपका ट्रेड टेस्ट की बात करें तो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को हैदराबाद बुलाया जाएगा। Candidate allow to take part in the trade test Successfully completion of the document verification process भी होगा। तो डेट एंड टाइम वेन्यू सब कुछ आपको इंटीमेट कर दिया जाएगा, through the register email ID पर मेल भेज दिया जाएगा, तो आप ज़रूर चेक कर लिया करें। इसी के साथ में आपका सेवन पॉइंट है कि जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है ट्रेड टेस्ट का, तो इसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लग रहे हैं, जैसे आपका one line registered application form आपके पास में ड्यूली साइन और रिसेंट पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगाकर हॉल टिकट लेके जाना होगा। साथ ही आपका सेकंड है टेंथ का या जो इंडिकेट करता है कि आपका डेट ऑफ बर्थ, और इसके अलावा आईटीआई सर्टिफिकेट आपसे मांगा गया है मेंशन ट्रेड में, एनएससी सर्टिफिकेट अब वो मेंशन यहाँ पर देखने को मिल रहा है, और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी आपसे मांगा गया है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट इफ़ आप गवर्नमेंट सर्वेंट है तो। और जी जो है आपको दिया गया है कि यहाँ पर आपका रिलेवेंटली जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है, लाइक आपका experience, qualification, latest certificate, S C S T O B C जिसका भी है वो भी आपको लेके जाना होगा। इसके अलावा आपसे जो मांगा गया है ये है आपका S C S T certificate मैंने बता ही दिया है। वैलिड सर्टिफिकेट आपसे जो अगर पी डब्ल्यू डी बेंचमार्क है या फिजिकली हैंडीकैप है तो वो भी लगेगा, और relevant certificate for the age relaxation के लिए यदि आप फ्रॉम जम्मू एंड कश्मीर से हैं तो ठीक है। और बात करते हैं आपके लिए यहाँ पर जनरल कंडीशन दिए गए हैं जो हर एग्ज़ाम के लिए सेम रहते हैं, बट एक चीज़ जो मैं यहाँ बताना चाहूँगा कि नॉन रिफंडेबल एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी साढ़े सात सौ रुपये for the general and OBC के लिए, और S C S T P W D regular employee of E C I L contract employees इनके लिए एग्जाम्प्टेड रखी गई है, नो फीस, कोई भी फीस नहीं है, है ना। And only for the application shall be accepted किया जाएगा ऑनलाइन, तो ये बात ध्यान रखें, किसी भी अदर तरीके से आपका फॉर्म सबमिट नहीं किया जाएगा। जो आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं N E F T through the online, है ना, और यही सब आपका एस बी आई का अकाउंट इन सब में रहने वाला है। No T A D A will be, आपको ट्रैवलिंग अलाउंस नहीं दिया जाएगा। और कोई भी क्वेरीज है तो आप E C I L dot co dot in पर जाकर अपनी क्वेरीज क्लियर कर सकते हैं। एंड आप हमें भी कमेंट कर सकते हैं, मैं बिल्कुल आपके जो भी जहाँ तक सहायता हो सकती है करूँगा। बस आप लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ में। इंडियन नेशनल आपका नेशनलिटीज़ होनी चाहिए, और भी जितने भी जो रिस्ट्रिक्शंस होते हैं एग्ज़ाम के वो सब आपको यहाँ पर दिए गए हैं। हाउ टू अप्लाई, तो अप्लाई कैसे करना है, ऑनलाइन करना है। ई सी I L की साइट पे जाइए, करियर्स में जाइए, करंट जॉब ओपनिंग्स आपको सेक्शन मिलेगा, उसमें आपका ऑनलाइन प्रोसेस दिया गया है, आपको बस अप्लाई करना होगा, है ना। एंड आपका जो लास्ट आपको यहाँ पे एक पॉइंट और दिया गया है कि आपका जो साइन प्रिंट आउट आपको सब कुछ रखना है, पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपका फोर इंटू थ्री सेंटीमीटर का होना चाहिए, और सारे जितने डॉक्यूमेंट है वो सब कुछ आपको आ, लेके जाने होंगे वेरिफिकेशन के लिए, ठीक। और यहाँ पे पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो और सारी जितनी भी फॉर्मेट है वो सब आपको ध्यान रखना है, जे पी ई जी में होने चाहिए।
साथ ही यहाँ पे एक पॉइंट आपको क्लियर कर दूँ कि print out registered online application form आपके पास में होना ही चाहिए, याद रखिएगा, लास्ट टाइम पे लेके मांगेंगे तो साइन किया हुआ होना चाहिए। और नॉट फॉर द साइज़ आपका एक्सट्रीम जो हंड्रेड के बी या पचास के बी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। सिंपली यही सारी चीज़ें आपको दी गई है। अब यहाँ पे पेमेंट जो आपको करना है एस बी आई चालान के थ्रू, तो जनरल कैंडिडेट्स के लिए साढ़े सात सौ रुपये रखी है, जो कि आपका general E W S O B C के लिए है। और इस केस में आपको ऑनलाइन भी कर सकते हैं, ऑफलाइन भी कर सकते हैं, वेबसाइट आपको दे ही रखा है, ये सारा है। एक स्लिप ज़रूर अपने पास में रख लें, ये भी बताया गया है। इंपॉर्टेंट डेट की अगर बात की जाए तो मैंने आपको बताया है कि आपका जो पंद्रह जून है, पंद्रह जून अभी से बीस तारीख से स्टार्ट हो चुका है, बीस मई से स्टार्ट हो चुका है, पंद्रह जून तक चल रहा है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड लास्ट यहाँ पे मैंने आपको बता ही दिया है कि आप अपना वेबसाइट चेक करते रहें। एडवर्टीजमेंट नंबर देख के मैंने बताया था zero nine oblique twenty twenty four दिया गया है, सब कुछ एज इट इज़ ये है। और भी कोई क्वेरीज है तो आप मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं। आपको एंड स्क्रीन पे अब और भी मैंने वैकेंसी अपलोड कर रखी है, रिसेंटली चल रही है, आप अप्लाई कर सकते हैं। मस्ट वॉच करें और साथ ही प्लेलिस्ट को भी चेक कर लें। चलिए मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।